हेलो दोस्तों, welcome to my another new video. अगर आप एप्पल डिवाइस यूज़ करते हो जैसे कि iPhone या फिर ipad, तो आपके मन में कभी-कभी ऐसा डर भी आया होगा कि अगर आपका जो एप्पल का पासकोड है या फिर जो पिन है अगर आप भूल जाते हो, या फिर जो एप्पल का आईडी है अगर आप उसका password भूल जाते हो, तो इसको रिट्रीव करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है और इसको अनलॉक करना काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है एंड्रॉयड फ़ोन के कंपैरिजन में। तो इन सारे प्रॉब्लम को आप इजीली फिक्स कर सकते हो TunesKit iPhone unlocker से। तो आज मैं दिखाऊंगा कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो और इसको सेटअप करने के बाद आपके iPhone या फिर ipad से कैसे आप Apple ID या फिर जो इसका पासकोड है इसको रिमूव कर सकते हो बड़े ही आसानी से। तो बिना किसी तरीके चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, देखते हैं कैसे आप इसको डाउनलोड कर सकते हो और कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी मैं आ चुका हूँ TunesKit के ऑफिशियल वेबसाइट पे और इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। TunesKit के बहुत सारे आपको iPhone के लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर्स देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। और इसी के साथ साथ अभी ब्लैक फ्राइडे का सेल चल रहा है जहां पर आपको अप टू 75% ऑफ देखने को मिलता है। तो आप इजीली जो भी सॉफ्टवेयर आपका ज़रूरत है उसको परचेस कर सकते हो। और अगर आप परचेस करना नहीं चाहते हो तो आप पहले इसको डाउनलोड करके ट्राई कर लीजिए, उसके बाद अपने चॉइस के हिसाब से आप परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ TunesKit के जो iPhone unlocker है इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा TunesKit iPhone unlocker पे। इसके बाद जो भी आपका डिवाइस है जैसे कि विंडोज़ या फिर मैक, उसके हिसाब से जो सॉफ्टवेयर है इसको आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। और इसको इंस्टॉल करना भी काफ़ी आसान है, बस आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करना होगा, उसके बाद आप इसको ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद कुछ इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। और अगर आपके डिवाइस पे iTunes install नहीं है तो भी आपको इसको इंस्टॉल करना होगा, जिसका डायरेक्टली लिंक आपको इसी यहाँ पर ही आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर आपके डिवाइस के हिसाब से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। और उसके बाद आप जो इसका TunesKit iPhone unlocker है इसको आप इजीली यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको होम पेज पे कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप जो Apple ID है इसको अनलॉक कर सकते हो, या फिर अगर लॉक स्क्रीन को आप हटाना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको टाइम पासकोड का भी अनलॉक का फीचर देखने को मिलता है। और जो MDM होता है या फिर जो मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट है इसको भी आप अपने iOS device से रिमूव कर सकते हो। और यहाँ पर आपको iPad, iPhone और iPod का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप iOS स्क्रीन को अनलॉक कर सकते हो। मतलब अगर आप इसका जो पिन है इसको भूल जाते हो तो कैसे आप इसको रिट्रीव कर सकते हो या फिर जो फ़ोन है इसको ऑन कर सकते हो। तो इसके लिए जो अनलॉक iOS स्क्रीन है इसको आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है। अभी आपको यहाँ पर डिवाइस सिलेक्ट करना होगा, तो अभी मैं iPad को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको iPhone, iPad और iPod तीनों का ही आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पर सारे लगभग सारे आपको iPad और iPhone का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले iPad को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपके यहाँ पर फेस आईडी या फिर होम बटन जो भी आपका iPad होगा, तो पुराना iPad भी इसमें सपोर्टेड है। तो यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ जो कि होम बटन, क्योंकि मेरे पास iPad 7 है।
तो यहाँ पर आपको कुछ स्टेप्स को वन बाय वन फॉलो करना है। तो इसको रिकवरी मोड में डालने के लिए सबसे पहले आपको इसको अटैच करना होगा। यहाँ पर मैं लाइटनिंग केबल के साथ इसको अटैच कर लेता हूँ। इसके बाद आपको जो पावर बटन है और जो होम बटन है इसको आपको प्रेस एंड होल्ड करना होगा जब तक स्क्रीन ऑफ हो जाए। उसके बाद कुछ इस टाइप का आपको रिकवरी मोड का आपको ऑप्शन देखने को मिले। तो बटन को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है जब तक ये स्क्रीन ना आए। तो अभी ये स्क्रीन आ चुका है। इसके बाद हम इसको नेक्स्ट पे करते हैं। इसके बाद आपका जो भी डिवाइस का डिटेल्स है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आपका डिवाइस यहाँ पर शो नहीं होता है तो आप मैनुअली यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो सिलेक्ट करने के बाद आपको जो इसका फर्मवेयर है इसको डाउनलोड करना है। तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप ब्राउज़र से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर लगभग एक छः जी बी का फाइल है जिसको डाउनलोड करना है हमको। तो जब तक ये डाउनलोड होता है हम वेट कर लेते हैं।
तो अभी जो फर्मवेयर है डाउनलोड हो चुका है और अभी जो अनलॉक बटन है इसमें क्लिक करना होगा। इसके बाद एक पॉपअप आएगा और अभी आप ध्यान से सुन लीजिए कि जो भी डिवाइस आप अनलॉक करना चाहते हो, ये जो डिवाइस है पूरी तरीके से फॉर्मेट हो जाएगा, जितना भी डेटा है सारा डिलीट हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा कि जितना भी डेटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा और फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। तो अभी हम इसको कॉन्फर्म कर लेते हैं और उसके बाद जो भी अनलॉकिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ी देर आपको वेट करना होगा, तब तक आपका जो डिवाइस है बूट हो जाएगा और उसके बाद जैसे नया डिवाइस आया था बिल्कुल ऐसे ही आपका जो डिवाइस है वो रेडी हो जाएगा। और इसके बाद आपको वन बाई वन सारा सेटअप करना है और उसके बाद बड़े ही आसानी से आप जो डिवाइस है इसको यूज़ कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो अनलॉक है सक्सेसफुली हो चुका है और जो डिवाइस है वो भी बूट हो चुका है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये जो TunesKit iPhone unlocker software है काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको बहुत सारे डिवाइस का सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। यूज़ करने में काफ़ी आसान है और काफ़ी फास्ट है। तो अगर आप ऐसे ही सॉफ्टवेयर के तलाश में हो तो डेफिनेटली आप TunesKit का ये जो सॉफ्टवेयर है इसको डाउनलोड करके ट्राई कर सकते हो। और अभी ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है तो भारी डिस्काउंट में आप इसको परचेज भी कर सकते हो। ये सॉफ्टवेयर का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो या फिर कोई भी सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.